दिन की शुरुआत हो गई और दिन की शुरुआत हुई जल्दी जल्दी टहलने के साथ। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा वीडियो फास्ट फॉरवर्ड भी किया है और साथ ही साथ मैं जल्दी जल्दी चल भी रही हूँ। तो जो भी मेरा रूटीन है वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो जिस टाइम पे मेरा वेट गेन हुआ था उस टाइम पे 65 केजी था, लेकिन अभी मैंने जब ये सारी चीज़ें करना स्टार्ट कर दिया है और अपना weight loss रूटीन पे काम करना शुरू कर दिया है तो इस टाइम पे मेरा वेट कितना है वो मैं अभी आगे आपको दिखाने वाली हूँ। तो थोड़ा सा तो घटा है, लेकिन कितना घटा है वो मैं आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पे मैं कुछ स्टेप फॉलो करती हूँ और कुछ आप लोगों को दिखाती हूँ, कुछ आप लोगों को नहीं दिखाती हूँ, क्योंकि कुछ चीज़ें होती है जैसे मैंने साड़ी पहन के किया हुआ है तो वो देखने में नहीं अच्छा लगता है, तो इसलिए मैं थोड़ी सी एक्सरसाइज आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ।
Hi everyone, welcome to my channel Ruchi vlog and tips. And कैसे हो आप सभी? आई होप आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे, फिट होंगे। तो अभी आ, सारा काम चल रहा है और मॉर्निंग का अपना मैंने रूटीन स्टार्ट कर दिया है। तो मैंने सोचा कि चलो आज वीडियो बनाया जाए और आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया मैंने वीडियो नहीं बनाया, तो इसकी वजह से आज आ गई। और अभी मैं पूजा वगैरह सारी चीज़ें करके आ गई हूँ। तो क्या हुआ कि जैसे मैं अपना पूजा का रूटीन शेयर कर देती हूँ, लेकिन इस टाइम पे मैं नहीं कर रही क्योंकि नवरात्रे चल रहे हैं और नवरात्रे बहुत ही ज़्यादा मतलब फ़ोन वोन लेके मैं नहीं जाती हूँ वहाँ पे, क्योंकि ये टाइम होता है जो मेरे मेडिटेशन का टाइम होता है और उसमें फ़ोन या फिर किसी भी प्रकार का मैं विघ्न नहीं बर्दाश्त कर सकती हूँ मतलब, तो इसलिए। और देखो आप लोगों को पता है कि मैं स्पिरिचुअल हूँ, तो उसे मुझे रोज़ रोज़ आप लोगों को दिखाने की ज़रूरत नहीं होती है। वो मैं अगर आपको दिखाती हूँ तो वो बस इस पर्पज़ से कि एक मेरा रूटीन है, तो इसके कारण बाकी सभी लोग आजकल स्पिरिचुअल होते हैं, चाहे कोई थोड़ा सा करे या फिर कोई बहुत सा। मेरा जैसा मूड करता है मैं वैसा कर लेती हूँ, लेकिन मैं शेयर नहीं कर रही हूँ इस टाइम पे वो पूजा पाठ वगैरह। तो अभी आज शेयर करने वाली हूँ आपको अपना रूटीन। मतलब मैं वेट मेरा गेन हो चुका है क्योंकि मैंने वेट किया था 65 केजी, मतलब 10 किलो मेरा वजन बढ़ गया है। तो क्योंकि मैं घर गई थी और उसके बाद फिर बहुत सारे त्यौहार चलने लगे थे, जैसे होली वगैरह हो गया। और जब मैं मायके जाती हूँ तो वैसे भी मेरा 4-5 किलो बढ़ जाता है, और जब अभी यहाँ पे त्योहार हो गया तो फिर उसकी वजह से और ज़्यादा थोड़ा सा वेट गेन, मतलब थोड़ा सा नहीं पूरा 10 किलो वेट गेन हो चुका है। 55 से 65 आ चुकी हूँ। तो 65 से 55 तक जाने का मेरा फिर से कैसा रहेगा सफ़र, ये मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो मतलब आज के वीडियो में शेयर करने की कोशिश करूँगी। तो चलो जी स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग।
तो सबसे पहले स्नान करके जब आई ना तो सोचा कि चलो आज अपना वेट करते हैं। और जब वेट मैंने अपना देखा तो वो 64 अराउंड था, मतलब कि एक किलो तो घटा है। उसके बाद आते ही सबसे पहले अपना गर्म पानी पिया और सबसे पहले मैंने सोचा कि चलो ज्ञानू का और ज्ञानू के पापा का जो काम है उसको ख़त्म करते हैं, क्योंकि उन लोगों को जाने में बहुत ज़्यादा जल्दी थी और आज ननंद को भी जाना था तो उसकी तैयारी भी करनी थी, तो इसलिए सारी चीज़ें बहुत ही फटाफट से करना पड़ा। तो सबसे पहले ये पनीर आज बड़ा बड़ा काट के इसको बस ऐसे ही डाल दिया और बस ब्राउन होने तक इसको मुझे फ्राई कर लेना है। तो आज मैंने कट नहीं किया है पहले, आज मैं फ्राई पहले करूँगी बाद में कट करूँगी, तो इससे थोड़ा सा इजी हो जाता है और जो टूट फूट जाते हैं ना तो वो टूटता भी नहीं है। तो ऐसे आप लोग ट्राई कर सकते हो, बहुत ज़्यादा अच्छा है। और मैंने सोचा है कि अब मैं जब भी अपना ये weight loss रूटीन फॉलो करूँगी तो मैं मतलब हेल्दी चीज़ें खाऊँगी, जिसमें कि पनीर भी होगा हफ्ते में एक दिन, क्योंकि प्रोटीन की ज़रूरत बहुत ज़्यादा होती है, तो एक दिन तो ये होगा ही होगा और फिर बाकी का जो भी होगा वो देखा जाएगा। हालांकि मैं चावल नहीं छोड़ सकती हूँ, चावल मेरी कमज़ोरी है, तो दिन में एक मील ऐसा ज़रूर होगा जिसमें मैं थोड़ा सा चावल खाऊंगी, थोड़ा सा करूँगी लेकिन खाऊंगी तो ज़रूर। फिर उसके बाद इसमें डाला सरसों का तेल, जीरा, हींग का तड़का लगाया और तेज़पत्ता डाला और बस मसाले डाल दिए, जो कि मैंने बेसिक से मसाले पीस के तैयार किए थे। लहसुन और प्याज नहीं है क्योंकि नवरात्रे चल रहे हैं और हमारे घर में नवरात्रे में लहसुन और प्याज का यूज़ नहीं होता है। तो जो बेसिक सूखे मसाले होते हैं उनको भी डाल दिया गया, जैसे कि धनिया, गरम मसाला और वो हल्दी पाउडर, ये सारी चीज़ें। और बस इसको पकने के लिए वेट करेंगे। जब मतलब ये सारा मसाला अच्छे से पक जाएगा, तेल छोड़ देगा, तो फिर इसमें पानी ऐड करेंगे। और पानी भी आज मैंने गर्म पानी करने, एक तरफ गर्म पानी करने के लिए रख दिया है, तो दूसरी तरफ फिर इसमें आज गर्म पानी डालेंगे। तो इसमें जो पनीर का मसाला आता है उसको मैंने दूध के साथ मिक्स किया और फिर उसके बाद इसको डाला। और आप देखो ना साइड साइड से अब तेल छोड़ना स्टार्ट हो गया है। तो अब इस स्टेज पे डालेंगे इसमें पानी गर्म वाला। तो थोड़ा सा और वेट करेंगे, मतलब जैसे ही ये देखो बगल बगल से तेल दिखने लगा ना तो इस टाइम पे डालेंगे। और ये जो चिपकना भी छोड़ देता है तो, तो गर्म पानी फटाफट से डाला और फिर उसके बाद इसको बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। बॉईल होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि मैंने गर्म पानी डाला है। तो जब बॉईल होने लगेगा तो फिर जब बॉईल होने के बाद पाँच छः मिनट बाद मैं फिर इसमें डालती हूँ पनीर। पनीर डाल मतलब ज़्यादा देर तक मैं नहीं पकाती हूँ क्योंकि बहुत हार्ड हो जाता है फिर। तो जब ये सारी चीज़ें पक जाएंगी तो फिर इसमें पनीर डाल देंगे।
तो अब सब्ज़ी बन गई और सब्ज़ी बनने के बाद सबसे पहले मैंने अपना जीरा वाला पानी पिया। जीरा मैंने रात में ही बॉईल करके रख दिया था और फिर उसके बाद मैंने उसको पीना शुरू किया। तो सिप सिप करके पीना होता है, हल्का सा गुनगुना होता है। और अगर आपको इसकी महक नहीं पसंद है तो फिर आप देख सकते हो, आप इस पर कुछ ऐड कर सकते हो, जैसे नींबू पानी नींबू वगैरह। तो मुझे नींबू सूट नहीं करता, इसलिए मैंने नींबू को हटा दिया है। और अभी आज ये है मेरा सुबह का ब्रेकफास्ट, जिसमें कि एक केला और साथ ही साथ मैंने एक इसमें कट करके खीरा ले लिया है। तो आज इसको खाएंगे और इसके बाद फिर अभी कुछ नहीं खाने वाली हूँ बारह बजे के आसपास तक। तो ये रहा आज खाना, जिसमें कि पूड़ी, खीरा और सब्ज़ी और चावल रखा है। तो ये मेरा खाना नहीं था, ये ज्ञानू के पापा का खाना था। तो ज्ञानू के पापा खा लिए और फिर उसके बाद आज ननंद भी जाने वाली है, नवरात्रे चल रहे हैं तो नवरात्रि में इनकी विदाई होनी है। तो क्योंकि फिर उधर ना शुक्रास्त हो जाएगा सत्ताईस तारीख को, तो उसके चलते उनकी तैयारी शुरू हो गई। और सबसे पहले देखो ये मैंने क्या किया कि इनको रंग लगा दिया। हमारे यहाँ जब भी बेटियाँ जाती हैं तो कलेवा बनता है। कलेवा इन द सेंस पूड़ी, पुआ और लड्डू। तो लड्डू तो मंगवाए जाते हैं, लेकिन पूड़ी और पुआ बनाई जाती है घर में। तो उसको बना के फिर विदाई की तैयारी करने लगी, तेल वेल लगाया और बाकी का जो भी प्रोसेस होता है वो किया। उसके बाद अपने लिए खाना निकाल लिया। तो मिश्रा जी वाले में मैंने सूखी सब्ज़ी नहीं रखी थी क्योंकि वो सब्ज़ी नहीं खाते हैं सूखी, और पनीर खाते हैं तो पनीर का भी मज़ा उनका ख़राब हो जाता है, इसलिए मैंने पनीर ही रखी। बाकी अपने लिए मैंने सब्ज़ी, चावल और पनीर और खीरा ले लिया। तो अब इसको खाएंगे। और खाना जब भी खाइए ना आराम से बैठ के, और उसके बाद फिर टीवी और फ़ोन से दूर रहिए। कोशिश करिए कि बत्तीस बार खूब अच्छे से चबा चबा के खाइए। और खाने का क्या है कि खाना ज़्यादा नहीं, पानी ज़्यादा पीजिए। बस आपका वेट, मतलब मेरा जैसे वेट घट रहा है तो मेरे साथ क्या है कि मैं पानी ज़्यादा कंज्यूम करती हूँ और खाने की चीज़ें कम। कोशिश करती हूँ कि मेरे मतलब मेरे जो मेरा शरीर है तो उसमें अस्सी परसेंट पानी हो और बीस परसेंट खाना हो। बाकी फिर मूड होता है तो खा भी लेती हूँ, लेकिन कोशिश यही होती है कि खाना कम से कम और पीने वाली चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा हों। तो अभी फटाफट से कपड़े फैला देते हैं क्योंकि सबके जाने के बाद मैं छत पे आई, कपड़े जो मैंने धुल के रखे थे वो फिर उनको किया और सारी साफ़ सफाई की घर की। तो जैसे बिटिया विदा होती ना तो हमारे घर में झाड़ू और पोछा नहीं होता है, तो वो मैं पहले ही सुबह कर चुकी थी क्योंकि नवरात्रि चल रहे हैं तो नवरात्रि में सुबह ही हो जाता है।
तो फिर मैं शाम की तैयारी में जुट गई और शाम की तैयारी में बस ये चने कुछ भिगोए थे और उसी को डाल दिया और पीस लिया अच्छे तरीके से, उसमें सारे बेसिक मसाले डाल के और फिर टिक्की टाइप बना लेंगे। तो ये टिक्की टाइप जो बनाएंगे तो ये हरा भरा कबाब है और इसको मैंने आप लोगों के साथ एक बार और वीडियो में शेयर किया है, अगर आप लोगों ने देखा हो तो। तो ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, प्रोटीन वगैरह बहुत अच्छे से मिल जाते हैं। तो अगर आप भी खा पाओ ना तो ज़रूर खाइएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। तो ये पकने में टाइम नहीं लेता है, बस 10 से 15 मिनट में आराम से पक जाता है। और इसका टेस्ट भी कुछ कुछ चीला जैसा होता है, तो खाने में भी अच्छा लगता है। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, आप लोग भी देखिएगा, अगर आप लोगों को अच्छा लगे ना तो ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ज़्यादा हेल्दी है। और खाना मैं शाम का खाती हूँ छः, कोशिश होती है कि छः, साढ़े छः, सात से पहले पहले खा लूँ, मतलब सात से पहले खा लूँ, छः के बाद खाऊँ। तो ये रहा मेरा आज का डिनर। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर देना, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब करना। Bye bye and take care.